मेरी वीडियो आपको अगर पसंद आती है तो आप लाइक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबाइएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं Afsana and welcome to my channel Ghar ka khana Home's Food। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं momos और momos होगा chicken momo और बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो हम लोग लेंगे मैदा और मैदे में डालेंगे नमक, नमक स्वाद अनुसार और बिल्कुल थोड़ा सा जो है वो तेल डालेंगे एक स्पून के करीब, ठीक है। और इसमें धीरे धीरे पानी डाल करके इसको गूंदना है हमें, सही है। तो बस ये हम लोगों को थोड़ा ज़्यादा टफ डो नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं बनाना है, नॉर्मल जैसे रोटी का आटा हम लोग गूंदते हैं उस तरीके से गूंदना है। बस ये हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा ऊपर से तेल लगा लीजिए ताकि momos जो है वो सॉफ्ट अच्छा अच्छा सॉफ्ट बने। और बस इसको जो है वो इस तरीके से लगाने के बाद अब इसको फाइनली इसको ढक देना है और उसके बाद फिर इसको साइड कर दीजिए। अब इसमें हम लोग लेंगे लहसुन, हम लोगों ने चॉप किया है, ये धनिया पत्ती है, अदरक है और ये प्या प्याज और मिर्ची है। तो इन सबको लेने के बाद ये हम लोगों ने लिया है ढाई सौ ग्राम ये है चिकन। और चिकन को इस तरह से हम लोगों को वो कर लेना है, महीन बिल्कुल ग्राइंड कर लेना है और फिर उसमें जितनी चीज़ें थी उसमें सब डाल देना है, ठीक है। तो डालने के बाद ये जो है वो आप मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद ये अब कुछ और चीज़ें हम लोग डालेंगे, कुछ मसाले, पाउडर मसाले इसमें डालने वाले हम लोग। तो ये हम लोगों ने थोड़ा सा विनेगर डाला है, ठीक है। और इसके बाद इसमें जाएगा नमक। नमक आप कम ही डालिएगा क्योंकि हम लोग को सोया सॉस डालना है। ये है काली मिर्च और एक चम्मच काली मिर्च डालने के बाद ये हम लोगों ने डाला है सोया सॉस, ठीक है। तो ये सोया सॉस हम लोगों ने डालने के बाद दो चम्मच हम लोग को करीब डालना है सोया सॉस। बहुत ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, बहुत कम भी नहीं डालिएगा, ठीक है। सोया सॉस से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है इसका। बस इसको इन सब चीज़ों को मिला करके हम लोगों को बहुत अच्छे से इसको मिक्स करना है, ओके। तो हाथ ही से कीजिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो हो गया है कंप्लीट। अब जो है हम लोग आटा देख लेते हैं। आटा थोड़ी देर बाद गूंदने के बाद इसमें थोड़ा सा लचीलापन आ जाता है, तो इसको थोड़ा सा और हम लोग गूंद लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया है सॉफ्ट बिल्कुल हम लोग का आटा गूंद करके रेडी। अब जैसे कि इस तरीके से हम लोग फिर से इसको थोड़ा चिकना करने के बाद ये छोटे-छोटे इस तरीके से बॉल्स में इसको ब्रेक कर लेना है और बस छोटा-छोटा अब इसको बिल्कुल स्मूथ करने के बाद हम लोगों को इसको बेलना है। और इसकी थिकनेस बहुत ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए ये, ठीक है, ताकि जो है वो अच्छा ट्रांसपेरेंट सा बने, ठीक है। तो आप जितना रख सकते हैं इसको पतला वो रखिएगा और अच्छे से इसका शेप भी बन जाए। तो इस तरीके से मैंने चार पांच हम लोगों को बना लेना है, ठीक है। उसके बाद अब इसको भरने की बारी आती है, तो बस इस तरीके से रखना है और उसके बाद आप जैसा शेप चाहें वैसा बना लेना है। इस चारों तरफ मैंने पानी लगा दिया ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, खुले ना, ठीक है। तो बस आप जैसे आप कन्वीनियंट हो उस तरीके से बना लेना है। तो मैंने इस तरीके से जो फर्स्ट मोमो बनाया है इस तरीके से बनाया है। तो ये जो है वो पूरी शेप है इसकी। बस इस तरीके से हम लोगों को प्लेटिंग कर करके इसको कर्व कर लेना है, ओके। तो ये इस तरीके से मोमो बन सकता है।
ठीक है। दूसरा मोमो बनाने का भी जो तरीका है वो देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आप सेकंड फोल्ड करके और ये बस बन गया। और तीसरा जो है वो इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से प्लेटिंग करना है।
और इस तरह से जैसे।
प्लेटिंग करने के बाद ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से फॉलो कीजिएगा और उसके बाद ये हम लोगों को इस तरीके से एक साइड से बिल्कुल प्लेन जो रहेगा उसको इस तरह से चिपका देना है, ठीक है। आप पानी की मदद ले भी सकते हैं इसमें चिपकाने के लिए। और ये हम लोगों का एक तरीके से जो नॉर्मल मोमो जो बनता है वो इसी तरीके से बनता है, ठीक है। तो आप बहुत सारे तरीके से मोमो बना सकते हैं, बहुत सारा जो है वो चैनल पे बहुत ज़्यादा इसके शेप्स की वीडियो अवेलेबल है। अब ये मेरे पास इडली स्टैंड है और इसको मैंने ग्रीस कर लिया है ऑयल से और बस इसको एक एक करके रखना है, ओके। तो बस एक एक करके रख लीजिए और तीन स्टैंड होता है तो तीन बारह पीस बन जाएगा आपका एक बार में। और इस तरीके से मैंने एक के एक ऊपर स्टैंड लगा करके इसको सिक्योर कर दिया इस तरीके से। और बस पानी मैंने बॉईल करने के लिए चढ़ा रखा था और इसको इस तरीके से अब पानी में इसको डाल देना है। बॉईल वाटर पहले से मेरे पास गर्म था तो बस इसको ढक देना है, प्रॉपरली ढकिएगा ताकि जो है वो एयर निकले ना। और इसको कुछ बीस मिनट के बाद जो है वो आप चेक कर लीजिएगा, ये प्रॉपरली रेडी हो चुका होगा। बस अब इसको निकाल लेना है, ओके। तो बस निकालने के बाद इसको प्लेट प्लेटिंग कर देनी है और ये सर्व कर लेना है। तो आप इसको जो है वो मोमो की चटनी के साथ खा सकते हैं, साथ साथ जो है वो इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मेयोनीज़ के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है momos. तो आप बिल्कुल खाइएगा और घर का मोमो इतना मतलब अच्छा बनता है, इतना टेस्टी बनता है, आप ज़रूर बना कर देखिएगा। और अंदर से इतना रसीला, इसमें एक ख़ास बात और है कि आप जितना प्याज डालिएगा ना उतना अच्छा होगा। मेरी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Thanks for watching my video. Bye bye, अल्लाह हाफिज़।